हाई जाइज वेलकम योर फ्रेट यूटूब चैनल फेशल केर और सेल्फ हाई फ्रेज्ज दिशी शीर्षा फ्रेज आज मैं आपके साथ शेयर करने जारी हूँ एसा एक टीप्स जिसको आप हर रोज इस्तेमाल करते हैं तो फ्रेज्ज आपके स्कीन धीरे धीरे टाइटेन और फ्यार बनते जाता है यह आपके स्कीन को लूस जिनका भी स्कीन हो गया है उसको टाइट करने के साथ सत्थ फ्यार बनाता है स्किन का दाग धब्बे को रिमूब करता है ये फेस पैक फ्रेंस बहुत है अच्छा है सबी के बास सब कुछ एवेलेमें रहता नहीं है तो उनके लिए मैं कोशिश करती हूँ अलग-अलग टाइप के फेस पैक बना के आपके साथ शेयर करने के लिए ताकि सबी लोग इसका बेनिफिट ले पाए जिनके बास जो भी है वो उसी को लेके फेस पैक बना पाए इसके लिए हर रोज मैं ट्राइ करती हूँ नया नया सा कोई फेस पैक बनाना जो आप भी ट्राइ कर पाए जो अभी तक मेरे आगे का वीडियो देखके जिनको लगा है क्या नहीं उनके पास ये सब चीज अवेलेवल नहीं है तो वो कैसे अपने स्कीन को फियर और टाइटन बनाएंगे कैसे अपने फेस का स्पोर्ट रिमूब करेंगे तो मत सोचिए मैं अपने चैनल में हर रोज एक नए एक वीडियो डालती जाती हूँ आपके स्कीन को फियर और स्कीन टोन को लाइटन और स्कीन का स्पोर्ट को रिमूब करने के लिए और उसके साथ मैं आज जो लाई हूँ वे तो फियर करेगा है आपके स्कीन को skin का जो spot है उसको तो remove करेगा उसके साथ इसाथ friends यह आपके skin को tighten up भी करेगा पर दोस्तों ऐसा नहीं है क्या यह skin को tight करता है इसके बज़े से आप नहीं लगाएंगा आपका उमर कम है आपका skin तो ठीला नहीं होआ है आपका skin lose नहीं हुआ है तो आप नहीं इस्तेमाल करेगा ऐसा नहीं है हर को इसको इसको इस्तेमाल कर सकते है पर जिनका skin lose हो गया उनके लिए यह और भी बैतर काम करेगा मतलब उनके लिए friends यह skin को tighten आपका काम करेगा पर हर कोई इसको इस्तमाल कर सकते हैं जिनको भी चाहिए फ्यार और स्पॉटले स्किन वो इसको इस्तमाल करी सकते हैं तो फ्रेंस ऐसा वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को प्रीज सब्सकाइब कर ले आप मुझे फस्ट टाइम देख रहा हैं तो friends मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को क्लिक करें तो आज का जो टिप्स है वो है friends फ्यार और टाइटन नफ स्कीन के लिए इसके लिए friends हम लोग पहले लेंगे आलू को आलू में bleaching properties रहता है जो आपके skin का जो भी दाग दबाए उसको इमूग करने के साथ साथ आपके skin को फ्यार स्कीन दिलाता है इसके लिए आपको लेना है आलू का juice तो मैं इसका juice निकाल लोगी तो friends ये आलू का juice में जो बिल गया है इसपेशन निकाल सकता है इस पेशन पैक को ले रेडी करने के लिए दो चमठ आलू का juice चाहिएता तो मुझे मिल गया है मैंने ही यहापे कृट्डू के सबक है आलू का juice निकाला है आप इसको गेंडर में पीस के भी जूस निकाल सकते हैं या किसी भी किसम से इसका जूस निकाल सकते है पर आलू का छिलका को रिमूट करने के बाद ही इसका जूस आपको ले ले ला है तो फ्रेंस दो चमच आलू का जूस मैंने लिया है और इसके साथ मैं इसमें जोरूँगी कॉन फ्लावर कॉन फ्लावर फ्रेंस बहुत ही अच्छा रहता है स्कीन को फ्यार बनाने के लिए और उसके साथ इसाथ आपको स्कीन को टाइटन अपने के लिए आपका skin loose हो गया तो friends corn flour बहुत ही अच्छा है ये आपका skin को tighten करता है और skin tone को brighten भी करता है फ्यारल बनाता है skin में जो dark है dead cell है उसको remove करने के लिए भी help करता है तो इसके लिए 2 चमच corn flour मैं इसमें add करूंगी और इसके साथ half tablespoon मैंने aloe vera gel दिया है और इन तीनों को अच्छे से मिस्ट कर लेना है मिस्ट होने के बाद फ्रेस इसको आपको अपने face में लगा के रख देना है मैं अपने हाथ में इसको लगा के दिखा रही हूं ऐसे आपको अपने face में लगा लेना है इसको लगा के पांच मिनिट रखना है और फिर से reapply करना है यह पांच मिनिट जब बिछ जाएगा तब यह थोड़ा dry हो जाएगा तब dry होने के बाद आपको फिर से थोड़ा ले के आपके face में इसको लगा लेना है और जब भी आप face में लगाता है इसको आपर stroke देके लगाईए यानि नीचे से उपर की तरफ खीचके इस face pack को लगाईए क्योंकि friends ये face pack tighten आपका काम करता है तो आपको नीचे से उपर की तरफ इस face pack को लगाना है और इसको लगाके 20 मिनट रख देना है मतलब friends first time आप जब यूज कर रहे हैं तब लगाके 5 मिनट रखना है और 5 मिनट बाद फिर से reapply करना है और reapply करने के बाद और फिर 20 मिनट इसको आपको लगाके रख देना है ऐसा friends आप हर रोज करेंगे तो friends यह आपके skin tone को lighten करते करते हैं आपके skin को फ्यार बना देगा आपके skin का जो दाग धबा है उसको तो रिमूब करेगा और आपका skin पहले से बहुत ज़ादा टाइटन अप हो जाएगा आपका skin lose हो गया है तो friends यह आपके skin को टाइट भी कर फ्रेस मैंने आलू का रस मिलाया है जो आपके skin का बाट है उसको रिमूब करने के लिए help करेगा मैंने यह आपे conflower मिला है conflower आपके skin का डेट से को रिमूब करके लिए फईयर बनाएगा डार्ट को रिमूब करेगा आपका skin tone को lighten करेगा और इसका main जो काम हो है हो है friends आप अपके स्किंग में जो भी टैन है उसको भी मिटाने के लिए हल्प करता है तो इसके लिए यह अच्छा सा फेसमक्स पैक को आप हर रूच यूस कर सकते हैं और इसको बना के आप अपने फ्रीज में तीन दिन के लिए इसको यूस करें तो रोजाना इसी तरह बाहँ है इसको तो friends आप इसको थोड़ा थीक बना ले मतलब इसमें कॉन फ्लावर और भी एक चमज एड़ कर दे और एड़ करके इसको थीक बना ले थीक बना के इसको सिर्फ 5 मिनिट रखे अपने फेस में और 5 मिनिट बाद धो ले सिर्फ 5 मिनिट में ये काम कर देगा पर आपको टाइम मिलता है तो friends इस तरह आप इस्तेमाल कर सकते हैं नहीं तो friends आप इसको हर रोज 5 मिनिट के लिए इसको थोड़ा गारा बना के इस्तेमाल कर सकते हैं इससे भी friends आपको अच्छा रिजल मिलेगा तो friends इसको मैं अभी कभी धोके दिखाती हूँ मैं camera किया सामने हूँ तो आपके सामने जब इसको एपली करेंगे भूण दिखा दिखा जूए या तो आपका स्कीन तेटन आप खूडाया तो मैं यह दोकी दिखा जितनी हूँ आपको आप देख सकते हैं यह स्किन को कितना ब्राइट बना देता है बहुत ही जादा ब्राइट और सॉप्ट बना देता है और फ्रेंस यह स्किन को टाइटन करता है तो इसको जबर इस्तेमाल करें और मैं फिर से बोले हूं फ्रेंस यह आपके पास टाइम नहीं है तो पाँच मिनिट यह आपके लिए काफी है, पाँच मिनिट के लिए आप इसको लगा सकते हैं, पाँच मिनिट में यह काम कर देता है, थोड़ा गारा बना लीजिए, मैं फिर से एक बार आपको दिखा देती हूँ, थोड़ा गारा मतलब और एक चमच आपको पॉन तो हैं यह प्रेंट जिसको जरूर आप यूज करें, हर रोज यूज करें पाँच मिनिट अपने लिए टाइम ले और अपनी स्कीम को बहुत जादा फ्यार और टाइटन अप करें, तो फ्रेंट इस वीडियो को लगाए तो मेरे वीडियो को लाइक करें और आपने बहुत